Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. This is the success series by me Smriti, जिसमें हम लोग कर रहे हैं 60 डेज का complete free course of reasoning and quants for prelims and mains examination. And this is the schedule for the sessions. जो मैं सेशंस लूँगी उनका स्केड्यूल यहाँ पे डिस्प्ले आपको मैंने किया है कि इस इस दिन पे आपको कौन-कौन सी क्लास मिलने वाली है। एंड ये क्लासेस अभी थर्टीन्थ मई तक हैं, तो इसकी जो फर्दर क्लासेस होंगी उसका मैं अपडेशन आपको बाद में दे दूंगी। डेली की हमारी दो क्लासेस रहेंगी, 11 AM, 9 PM only on this channel. So do not forget to attend both the classes on this channel and do subscribe. तो अच्छा, आज के सेशन में हम लोग एक Reasoning का टॉपिक करने वाले हैं जिसमें आपको मैं Prelims और Mains दोनों के ही कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे कवर करवाने वाली हूँ। And this is a PDF course जिसके बारे में मैं आपको at the end of the session detailing दे दूंगी। तो आज हम करने वाले हैं टॉपिक कौन सा, डायरेक्शन सेंस। डायरेक्शन सेंस करने वाले। अब इससे आप क्या समझते हो, या फिर इसको मैं बोल सकती हूँ डिस्टेंस एंड डायरेक्शन। इसके दो नाम है, डिस्टेंस एंड डायरेक्शन भी बोल सकते हो और आप इसको डायरेक्शन सेंस भी बोल सकते हो। ठीक है, यहां पे क्या होगा ना, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। डायरेक्शन से क्या समझे आप, हमारे पास चार डायरेक्शंस होती हैं मोटी मोटी, east west north and south. Directions आपको बनानी आनी चाहिए या आपको पता होना चाहिए कि कौन सी साइड कौन सी डायरेक्शन होती है। This is north, this is south, west and east. जिसको माइंड में ये पिक्चर क्लियर नहीं रहती है वो लोग अपने, अ, पेपर पे या फिर जिस पे भी आप सॉल्व कर रहे हो साइड में ये बना लेंगे। जिसको क्लियर नहीं रहती है एक ही बना लो, उसी से ही हो जाता है सब। जिसको क्लियर रहती है उसके माइंड में अपने आप चलेगा वेस्ट कहाँ है ईस्ट कहाँ है। ठीक है, this is north west, north east, दोनों के बीच में है, साउथ वेस्ट, साउथ ईस्ट। ठीक है, ये हमारी मोटी मोटी आठ डायरेक्शंस हैं जो कि हमें पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे क्या रहता है ना, सिर्फ एक और छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट, इसमें मैं आपको कोडेड डायरेक्शन सेंस भी कराऊंगी, नॉर्मल वाली भी कराऊंगी। मोटी मोटी बात क्या रहती है कि अगर हम लोग सीधा जा रहे हैं, मतलब if we are going in the north direction, हमारा फेस ऐसे है, हम लोग नॉर्थ में जा रहे हैं, मतलब सीधा फेस है, हमारी राइट साइड राइट होगी, लेफ्ट साइड लेफ्ट होगी। मतलब if a person is going in the north direction तो ये उसका राइट होगा, ये उसका लेफ्ट होगा। आप जा रहे हो नॉर्थ में, ये आपका राइट है, ये आपका लेफ्ट है। क्लियर?
नॉर्थ डायरेक्शन में राइट लेफ्ट ऐसे ही देखते हैं। लीनियर सेटिंग अरेंजमेंट हमने करी थी। हम लोग साउथ डायरेक्शन में क्या करते थे? उल्टा करते थे। अगर कोई पर्सन साउथ डायरेक्शन में जा रहा है मतलब उसका लेफ्ट यहाँ होगा और राइट यहाँ होगा। क्यों? क्योंकि वो उल्टा जा रहा है, क्योंकि वो नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब उसका राइट साइड वाली लेफ्ट बनेगी, लेफ्ट साइड उसकी राइट बन जाएगी। ये आपको उसमें मैंने सिखाई हुई है। वेस्ट और ईस्ट का भी सेम रहेगा। देखो वेस्ट इधर है, if a person is going in the west direction, west मतलब ऐसे मैं इधर फेस करके खड़ी हूं तो मेरा राइट हैंड ऊपर जा रहा है, मेरा लेफ्ट हैंड नीचे आ रहा है। राइट हैंड ऊपर जा रहा है, लेफ्ट हैंड नीचे आ रहा है, मतलब this is the right direction, this is the left direction. Clear? Right left, जो हाथ पास में है वो ऊपर जाएगा, जो हाथ पीछे है वो नीचे आएगा। वेस्ट डायरेक्शन में this is your right, this is your left. East में देख लेते हैं, मैं ईस्ट में खड़ी हूं इधर फेस करके, तो मेरा लेफ्ट हैंड इधर बोर्ड के पास है, मतलब मेरी ऊपर वाली डायरेक्शन कौन सी होगी? लेफ्ट, और नीचे वाली कौन सी होगी? राइट। अगर मुझे लेफ्ट जाना है तो मैं ऊपर जाऊंगा, मुझे राइट जाना है तो मैं नीचे जाऊंगा। समझ में आ गई? नॉर्थ में, नॉर्थ में राइट लेफ्ट, साउथ में उल्टा लेफ्ट राइट। ये मेरा राइट हैंड है, ये लेफ्ट बन गया, लेफ्ट हैंड है, ये राइट बन गया। वेस्ट में राइट लेफ्ट, ठीक है, ये राइट हैंड है ना मेरा, इधर से देखो। ईस्ट में लेफ्ट राइट, क्योंकि ये मेरा लेफ्ट हैंड है इधर। क्लियर? जो इधर आएगा वो ऊपर जाएगा, जो इधर आएगा वो नीचे जाएगा। ये मोटी मोटी सी बात थी डिस्टेंस एंड डायरेक्शन की, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर उसने बोला A is moving towards north direction, तो हम बनाएंगे ए को ऐसे ऊपर जा रहा है, and covers a distance of 3 metres and then turns to his right, right turn कर गया, नॉर्थ में जा रहा है, राइट टर्न कर गया, and then moves for a distance of 5, 5 metre तक चलता है राइट डायरेक्शन में, तो इस तरीके से बन जाएगा। या फिर मैं बोलूं A is 3 metre north to B, इससे आप क्या समझे? ए जो है बी से 3 मीटर नॉर्थ पे है। किस से 3 मीटर नॉर्थ पे है? बी से, मतलब बी से 3 मीटर नॉर्थ ऊपर जाओगे तो कौन आएगा? ए। दैट मीन्स आपको इस चीज को कैसे बनाना है? इस तरीके से, ठीक है। ये छोटा छोटा सा मोटा मोटा सा कॉन्सेप्ट था, क्वेश्चन करेंगे तो क्लैरिटी मिलेगी। पहला क्वेश्चन देखो, बेसिक क्वेश्चन है एकदम। A person starts walking from his home towards the west. कोई एक पॉइंट मान लो, ये इसका क्या बन जाएगा? होम बन जाएगा।
ठीक है, उसने क्या बोला, person is moving towards west. आ गया वेस्ट, वेस्ट हमारा इधर है ना, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है। वेस्ट इधर बनेगा ना, बन गया। कितना चलता है, 4 metre. And he turns to the left, west में जा रहा है, लेफ्ट टर्न करेगा मतलब नीचे, ठीक है। Then he walks for 7 metres and reaches a coffee shop. 7 metre पहुँचता है, उल्टा हो गया ना, इसको सीधा करके लिखते हैं, ठीक है। 7 मीटर वो चला, एक कॉफी शॉप पे पहुँच गया, ये कॉफी शॉप आ गई। मैं ज्यादा नीचे बना नहीं सकती थी क्योंकि ये 4 तो मैंने बहुत बड़ा बना दिया, नीचे बनाऊँगी तो जगह नहीं बचेगी। From there he turns to his right. बंदा साउथ में जा रहा है, नीचे जा रहा है, दैट मीन्स उसका राइट लेफ्ट बन जाएगा, लेफ्ट राइट बन जाएगा। तो उसका राइट कहाँ बनेगा, यहाँ पे राइट आया एंड वॉक्स फॉर 3 मीटर, कर लिया वॉक, ऐसे आ गया, वॉक्स फॉर 3 मीटर हो गया। Then he turns to his right and walks some distance and reach a mall which is exactly <coughs> sorry for this <coughs> which is exactly west of his home. ये इसका होम है, इसके एग्जैक्टली वेस्ट में कहीं ना कहीं मॉल छुपा हुआ है। उसने बोला ये पर्सन 3 मीटर गया, इसके बाद इसने राइट टर्न लिया, अब वेस्ट में जा रहा है, राइट टर्न यहाँ आएगा, राइट टर्न लिया और कहाँ पहुँच गया, मॉल में, जो इसके होम का एग्जैक्टली वेस्ट है। वेस्ट मतलब एग्जैक्टली वेस्ट मतलब स्ट्रेट लाइन बनेगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मॉल आ जाएगा। कितने मीटर चलता है नहीं बताया, ये नहीं बताया कि कितने मीटर चलता है, कोई बात नहीं। क्या पूछा है, ये हमारा पूरा का पूरा क्या बन गया, हमारा पूरा का पूरा फिगर बन गया। अब हम इसके क्वेश्चंस पे चलते हैं। देखो, what is the direction of the coffee shop with respect to mall. ये विद रिस्पेक्ट टू मॉल का मतलब क्या है, हमें मॉल से कॉफी शॉप पे जाना है। कहाँ जाना है, मॉल से कॉफी शॉप पे जाना है। ये मॉल है, ये कॉफी शॉप है। मॉल से कॉफी शॉप पे जाएँगे तो कैसे आएँगे, ऐसे आएँगे। ऐसी कौन सी डायरेक्शन होती है, ऐसी कौन सी डायरेक्शन होती है, साउथ ईस्ट। कौन सी होती है, option number A will be your answer, south east. What is the distance between his home and the mall? Mall और होम के बीच में कितना डिस्टेंस है? देखो ये रहा होम, ये रहा मॉल, क्लियर।
इसको ग्रीन से करते हैं। होम से मुझे मॉल पे जाना है, ये तो रहा मेरा चार मीटर, इतना कितना आ गया, चार मीटर आ गया। मुझे इसका डिस्टेंस बताना है यहां से लेके यहां तक का। अब देखो अगर मैं इसको फिगर को एनक्लोज कर दूं, ये एक रेक्टेंगल फॉर्म हो गया, रेक्टेंगल की ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं। अगर ये तीन मीटर है तो ये भी कितनी होगी, तीन मीटर। ये सात मीटर है तो ये भी कितनी होगी, सात मीटर। समझ में आ रही है? तो चार और तीन कितना हो जाएगा, seven metres. Option number E. What is the direction of his home with respect to coffee shop? Coffee shop से कहाँ जाना है, घर की ओर जाना है। देखो इसका चेंज कर लेते हैं। ओके, ये हमारा कॉफी शॉप है, ये हमारा घर है। किस डायरेक्शन में आएंगे, इस डायरेक्शन में, मतलब हम नॉर्थ भी जा रहे हैं, हम ईस्ट भी जा रहे हैं, हम नॉर्थ भी जा रहे हैं, ईस्ट भी जा रहे हैं। नॉर्थ जाएंगे, ईस्ट जाएंगे। डायरेक्शन कौन सी होती है, north east. Option number D will be your answer. I hope this question is clear to you. मैं आपको फिगर दोबारा से डिस्प्ले कर देती हूँ ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। ओके, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Umal starts walking from her home to the school. घर से स्कूल की तरफ जाती है। After walking for seven kilometre towards north. घर से कहाँ जाती है, स्कूल की तरफ, मतलब वो शुरू कहाँ से करेगी, घर से। घर से वो गई सात मीटर नॉर्थ में चली गई। She turns to the left. North से लेफ्ट इधर आएगा, ये राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा, ये लेफ्ट आ गया। Walks nine kilometre to reach, ये किलोमीटर है, टू रीच ट्यूशन सेंटर, ये हमारा ट्यूशन सेंटर आ गया। Then she turns to her left. अब अगर ये बंदी यहां जा रही है तो इसका लेफ्ट कहाँ होगा, नीचे होगा ना, यहां पे होगा लेफ्ट इसका, ये तो राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा। लेफ्ट टर्न करती है और कितना चलती है, फिफ्टीन मीटर। अब ध्यान देना, अगर मैं इस फिगर को, पूरी फिगर को इनक्लोज कर दूं, इस पूरी फिगर को मैं इनक्लोज कर दूं, ठीक है, यहां तक अभी, तो ये भी सात हो जाएगा, ये भी सात हो जाएगा, ये भी नौ हो जाएगा, ये भी नौ हो जाएगा। मतलब यहां तक का डिस्टेंस मेरा कितना है, सात किलोमीटर है। कितना है, सात किलोमीटर है। समझ में आ रही है?
हमें कितना बनाना है? पंद्रह बनाना है। पंद्रह बनाना है मतलब इस सात के और आठ नीचे जाना पड़ेगा। ये मेरा पंद्रह किलोमीटर बन गया। To reach the sports academy, ये उसकी क्या बन गई? स्पोर्ट्स एकेडमी बन गई। Then she turns to her left and walks six kilometre to her school. अब यहाँ से वो साउथ डायरेक्शन में गई, वो यहाँ से लेफ्ट टर्न मारेगी वो। अगर वो साउथ में जा रही है मतलब उसकी डायरेक्शंस ऑपोजिट हो जाएँगी, तो वो कहाँ टर्न करिए? लेफ्ट में। उसका लेफ्ट कहाँ बनेगा? इस साइड बनेगा। इस साइड कितना चलती है? छह किलोमीटर चलती है, तो चला देते हैं छह किलोमीटर। छह किलोमीटर चली और कहाँ पहुँच गई? जहाँ उसको पहुँचना था, अपने स्कूल। अब अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ से भी ओवरव्यू दे दूँ, ये पूरी फिगर इनक्लोज कर दूँ, ये पूरी फिगर, तो अगर ये भी नाइन है तो ये भी तो टोटल नाइन ही होगा ना। हमें छह बनाना था इसलिए हम लोग पहले रुक गए, मतलब बचा हुआ कितना है? तीन है। तो आप हमेशा फिगर को एनक्लोज करके देख लिया करो, ठीक है, तो फिर डिस्टेंस सही से बन जाता है। ओके, बन गया। आप क्वेश्चंस देख लेते हैं। इफ उमल वॉक्स, दिख रहा है क्या आप लोगों को? If Umal walks towards west direction from her home, then which of the following direction of Umal facing at the final position? अगर वो अपने घर से वेस्ट की तरफ चलती है तो फाइनल पोजीशन से उसको कौन सी डायरेक्शन, मतलब फाइनल पोजीशन से वो कौन सी डायरेक्शन फेस करेगी? तो यहाँ से देखो, अगर अपने घर से वेस्ट डायरेक्शन की तरफ चलती है तो इस फाइनल डायरेक्शन से इस डायरेक्शन पे वो क्या फेस करेगी, कौन सी डायरेक्शन फेस करेगी? अगर वो वेस्ट चलती है मतलब ये देख तो नॉर्थ साइड में रही है ना, उसने ये नहीं बताया कितना वेस्ट जा रही है, बट अगर वेस्ट जा रही है तो सिंपल सी बात देखो कहाँ जा, कहाँ देख रही है, देखेगी तो वो ऐसे ऊपर ही देखेगी ना, ऊपर ही देखेगी, मतलब कौन सी डायरेक्शन आ जाएगी? नॉर्थ, क्योंकि हमें क्लैरिटी नहीं है। If the, uh, stationery is 9 kilometer to the west of her home, stationery कहाँ है? 9 kilometer west of her home पे है, then what is the shortest distance between the stationery and the school? जब भी shortest distance आ जाए तो हमारे पास पाइथागोरस थ्योरम यूज होती है। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है हमारी? हाइट का square equals to base square plus perpendicular square, यही बोलती है पाइथागोरस थ्योरम। लगा के देखते हैं, स्टेशनरी और स्कूल का पूछा है उसने, तो देखो स्टेशनरी कहाँ थी हमारी? ये तो स्पोर्ट्स एकेडमी थी। Tuition centre. If stationery is, अच्छा उसने बताया था, if stationery is 9 kilometre west of her home बताया उसने, उसके घर से 9 किलोमीटर वेस्ट पे है, तो अगर ये 9 किलोमीटर है तो ये भी तो 9 किलोमीटर बनेगा ना, मतलब स्टेशनरी यहाँ पे है, ये हमारी स्टेशनरी बन गई। स्टेशनरी से किसका डिस्टेंस निकालना है? स्कूल का, मतलब ये वाले ट्रायंगल का क्या निकालना है? डिस्टेंस। हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होती है? हाइपोटेनियस। ये हमारी क्या होती है? हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस निकालनी है। बेस हमारा 6 है, परपेंडिकुलर 8 है, तो hypotenuse square equals to base कितना है? 6, 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर कितना होता है? 64। तो हाइपोटेनियस स्क्वायर किसके बराबर बना? 100 के। 100 किसका स्क्वायर होता है? 10 का। तो हमारा हाइपोटेनियस कितना आ गया? 10 आ गया, मतलब इसका डिस्टेंस कितना निकला? 10 निकला। That means 10 kilometres. I hope this question is clear. अगला देखो, what is the direction of the tuition centre from her home. ये नीचे का कट गया, ये इसके ऑप्शंस कट गए हैं, बट कोई बात नहीं, आंसर देख लेंगे। ट्यूशन सेंटर कहाँ से? घर से। तो घर से ट्यूशन सेंटर जाना है। ये हमारा घर है और ये हमारा ट्यूशन सेंटर है। हम लोग नॉर्थ भी जा रहे हैं, वेस्ट भी जा रहे हैं, नॉर्थ भी जा रहे हैं, वेस्ट भी जा रहे हैं। ये डायरेक्शन कौन सी हो गई? नॉर्थ वेस्ट। तो ये ऑप्शन यहाँ छुप गए हैं, नॉर्थ वेस्ट हमारे पास ऑप्शन में था। आंसर क्या बन जाएगा? North west. I hope it is clear. ठीक है, समझ में आ गए इतने क्वेश्चंस। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो, a man from point A walks toward west for 3 meters. Point A से 3 मीटर वेस्ट पे जाता है and turns to his left at point B. West पे जाके पॉइंट बी पे पहुंचेगा। इस बी पॉइंट से लेफ्ट जाना है, लेफ्ट मतलब नीचे आ गया। From where he walks for 1 metre and reaches point C. 1 metre चलता है, सी पे पहुंच जाता है। Then he turns to his right and walks for 6 metre to reach point D. इस पॉइंट से कहाँ जाता है वो? राइट में जाता है। साउथ में जा रहा था, राइट में जाना है, मतलब इधर आएगा, ये इसका राइट है, ये इसका लेफ्ट है, तो राइट, सॉरी साउथ में जाएगा तो ये इसका राइट है, ये इसका लेफ्ट है, तो यहां से कितना चला ये? 6 मीटर, डी पे पहुंच गया। Where he turns to his left and then he walks for 8 metre. अब यहां वेस्ट में चलते चलते फिर वो लेफ्ट मुड़ गया, मतलब नीचे आ गया, 8 मीटर चलता है and reaches point E, E पे पहुंच जाता है। He walks for 2 metre after taking a left turn. यहां से वो लेता है लेफ्ट टर्न, लेफ्ट टर्न लेगा मतलब इधर जाएगा क्योंकि साउथ में जा रहा था ना, तो दो मीटर का लेफ्ट टर्न लिया, कहाँ पहुँच गया, एफ पे पहुँच गया। Then he walks four metre towards north to reach point G. चार मीटर नॉर्थ जाता है, ये पूरा आठ मीटर का है तो चार मीटर मतलब इसका आधा, आधा चलेगा मतलब यहाँ पे पहुँच जाएगा जी पे। From where he turns to his right and walks for seven metre. अब ये नॉर्थ में जा रहा था, क्लियर, इसको राइट में जाना है सात मीटर, इस साइड में जाना, जाना है सात मीटर और पहुँच जाएगा एच पे। अब इस एच को भी उठाना पड़ेगा, ध्यान देना। इस सर्कल को इनक्लोज करूँ मैं, इस सर्कल को अगर मैं इनक्लोज करूँ, इसको सर्कल को नहीं रेक्टेंगल को, ये छह है तो ये पूरा नीचे वाला भी छह हो जाएगा। छह में से दो हम यूज कर रहे हैं, मतलब ये बचा हुआ हिस्सा ये वाला चार मीटर का हो गया, ये बचा हुआ हिस्सा ये वाला मतलब ये भी चार मीटर हुआ, ठीक है। और एच को पहुंचाना है सात पे, चार हमने यहाँ से कवर किया, तीन हमने यहाँ से कवर किया, तो क्या एच इसके सामने नहीं आ जाएगा? सात मीटर कवर हो गए ना हमारे, तीन ये किया, चार ये किया, सात कवर हो गया, एच पहुँच गया यहाँ पे। I hope ये चीज आपको क्लियर हो गई, ठीक है, समझ में आ गया। आप क्वेश्चन देख लो। What is the shortest distance, wait a second, what is the shortest distance between A and H? Pythagoras theorem लगाएँगे। ए और एच के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अच्छा, ए और एच सीधा ही आ जाएगा, पाइथागोरस लगेगी नहीं, सीधा ही आ जाएगा भाई, स्लांटिंग तो कुछ बन नहीं रहा, तो ये डिस्टेंस निकालना है। ये एक है तो यहाँ तक ये भी एक हो जाएगा। ये कितना था, चार था, बचा हुआ कितना हो गया चार। अगर ये चार है तो ये भी कितना हुआ चार, तो एक और चार कितना हो गया हमारे पास पाँच मीटर। कितना हो गया पाँच मीटर, ऑप्शन नंबर डी। आगे देखो, what is the direction of point D with respect to G. G से डी पे जाना है तो जी से डी पे चलते हैं। देखो जी से जाना है डी पे, ये हमारे पास जी है, ये हमारे पास डी है, इस तरफ जाना है, इस तरफ जाना है मतलब कहाँ कहाँ जाना है, हम लोग नॉर्थ भी जा रहे हैं वेस्ट भी जा रहे हैं, नॉर्थ भी जा रहे हैं वेस्ट भी जा रहे हैं, मतलब डायरेक्शन कौन सी हो गई, north west. Option number C is your answer. आगे देखो, what is the approximate shortest distance between E and B. E और बी का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस देखो, ई हमारे पास यहाँ पे है, बी हमारे पास यहाँ पे है, हाईलाइटर यूज कर लेते हैं। ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास ई है, इसका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है, मतलब एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। ये हमारा ट्रायंगल बन गया। क्लियर? सबसे पहले इसकी परपेंडिकुलर मेजर कर लेते हैं। ध्यान दो, ये 8 है तो ये भी 8 होगा, ये भी 8 हो जाएगा। ये 1 है तो 8 और 1 कितनी हो गई परपेंडिकुलर इसकी 9 हो गई। बेस देख लो, ये अगर 6 है तो ये भी कितना होगा, 6 होगा, तो ये कितनी हो गई 6। दोनों के स्क्वायर कर दो, 81 प्लस 36 कितना हो जाएगा 117। हाइपोटेनस स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा 117 के। तो 117 के आसपास का हमारे पास स्क्वायर कौन सा होता है, एक तो हमारे पास 11 का होता है 121, एक हमारे पास 10 का होता है 100। 117 किसके सबसे करीब है ये देखो, 117 121 के करीब है, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर बन जाएगा 11। क्लियर? क्योंकि उसने अप्रॉक्सीमेट पूछा था। आई होप ये वाला क्वेश्चन भी आपको क्लियर होगा। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो, Aman starts a car from point car A from point Z and moving towards north direction for 5 kilometer. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, अमन कार शुरू कर रहा है पॉइंट Z से और 5 किलोमीटर नॉर्थ आता है। तो यहाँ पे आई डोंट थिंक सो की जगह है, तो इसको नेक्स्ट स्लाइड पे ही बना लेते हैं। देखो ये पॉइंट ए ले लेते हैं और पॉइंट Z ले लेते हैं। यहाँ से कार ए शुरू हो रही है, 5 किलोमीटर नॉर्थ पे जाता है to reach point L and after that he take right turn. यहाँ पे एल पे पहुँचा, राइट टर्न लिया मतलब इधर गया, इधर जाके कितना जाता है 9 kilometre to reach point M, 9 kilometre जाता है, मतलब इधर जाएगा 9 किलोमीटर पे एम पे पहुँच जाएगा। Then he took a right turn and rides for 3 kilometre to reach point N. Right turn लेगा, 3 किलोमीटर चलेगा। अब इस डायरेक्शन में है, इसका राइट कहाँ हो जाएगा नीचे, लेफ्ट कहाँ हो जाएगा ऊपर। राइट जाएगा 3 पे, ये पूरा 5 था तो 3 इसके कहीं बीच में आ जाएगा, ठीक है। To reach point N, N पे पहुँच गया ये। And finally he took a left turn and rides for 5 kilometre to reach point O. Left turn लेता है 5 किलोमीटर पे, नीचे आ रहा था, साउथ में आ रहा है, लेफ्ट राइट मतलब इसका लेफ्ट यहाँ होगा, राइट यहाँ होगा। टर्न कौन सा लेता है ये, लेफ्ट टर्न, मतलब इधर जाएगा। कितने किलोमीटर पे जाएगा, 5 किलोमीटर पे, तो ये यहाँ पे पॉइंट ओ पे पहुँच गया।
इतना क्लियर है? Okay. Suman starts the car B from point X which is located in south of point N with 3 kilometer distance. N के 3 किलोमीटर साउथ पे, देखो इसको मैं अगर ज्वाइन कर दूं, ये 3 है तो ये बचा हुआ कितना हो गया, ये वाला यहां तक 2 हो गया, ये पूरा 5 बनाना है ना रेक्टेंगल। उसने बोला 3 किलोमीटर पे, मतलब 2 तो ये हो गया, एक हम और ले लेते हैं, ये वाला हम बना देते हैं पॉइंट ओ। कौन सा पॉइंट? अच्छा दूसरा पॉइंट था ना जहां से सुमन ने स्टार्ट किया, पॉइंट देख लेती हूँ मैं एक बार दोबारा से। कौन से पॉइंट से शुरू करती है? एक्स से। कार बी यहां से शुरू होती है, ठीक है। He is moving towards south direction for 2 kilometer to reach point K. यहां से साउथ डायरेक्शन में जाएगी 2 किलोमीटर, K पे पहुंच जाएगा, जाएगा या जाएगी। And he took a right and rides for 5 kilometer to reach point J. यहां से वो राइट लेगी, राइट लेगा मतलब इधर आएगा, 5 किलोमीटर पे आना है। तो देखो रेक्टेंगल देखो, अगर ये 9 है तो मतलब इधर का भी 9 होगा, हमें कितना चाहिए 5, मतलब यहां कहीं आके 5 हमारा रुक जाएगा, क्योंकि पूरा कितने का है, 9 का है, ठीक है। कहां पहुंच गया, जे पे पहुंच गया, तो ये पॉइंट हम बना देते हैं J. From here he took a left turn and rides for 3 kilometer to reach point I. यहां से लेगा लेफ्ट टर्न, अब मैं वेस्ट में आ गई, लेफ्ट मेरा नीचे, राइट मेरा ऊपर, लेफ्ट में 3 जाएगा, 3 चली गई, कौन से पॉइंट पे पहुंचेगा, आई पे, लो आई बना दिया। आगे देखो, after that he took a right turn and rides for 6 kilometre. यहां से राइट जाना है तो यहां से राइट इधर हो जाएगा 6 किलोमीटर। ध्यान देना ये पूरा 9 था, मतलब अगर मैं इस पॉइंट को ज्वाइन करूं तो ये पूरा भी 9 हो जाएगा, ये वाली लाइन। 5 हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, मतलब ये वाला पॉइंट कितना हो गया, ये लाइन चार, चार की हो गई, ये भी 4 की हो गई, हमें जाना कितना है 6, तो मतलब बचा बाकी कितना 2, यहां पे कौन आ जाएगा, पॉइंट एच आ जाएगा। And finally he is moving towards north from point H for 6 kilometre to reach point G. H से नॉर्थ जाता है 6 किलोमीटर पे, एच से नॉर्थ जाएगा 6 किलोमीटर पे। देखो ये 3 यहां से पूरा किया, हमें टोटल 6 जाना है, 3 यहां तक पहुंच गई मैं, फिर 2 ऊपर आ गया, यहां तक मेरा 3 हो गया था, 2 ऊपर मैंने और ले लिया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, टोटल कितना हो गया पांच। हमें जाना है छह, ये एक ऊपर का और ले लो, मतलब हम कहाँ पहुंच गए, ये इसका फाइनल डेस्टिनेशन आ गया। ये किसका है, सुमन का, और ये किसका था, पहले वाला पर्सन था अमन, ये अमन का है, ये सुमन का है। तो ये हमारा फाइनल डिस्टेंस एंड डायरेक्शन बन जाएगा। क्वेश्चन देखो, what is the shortest distance between the point J and O? J और एक ओ का बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। जे हमारा यहाँ है, ओ हमारा यहाँ है। ट्रायंगल बना दे, देखो सबसे पहले परपेंडिकुलर, ये दो और एक कितना हो गया तीन, मतलब यहां तक तीन हो गया। नीचे का कितना है ये वाला दो, तीन प्लस दो मतलब टोटल कितना हो गया पांच। यहां से देखो यहां तक ये पांच है तो ये भी कितना हो जाएगा पांच, पांच और पांच कितना हो गया दस, तो बेस इसका कितना हो गया दस। परपेंडिकुलर है पांच, बेस है दस, कितना हो जाएगा सौ प्लस पच्चीस, एक सौ पच्चीस का क्या करना पड़ेगा अंडर रूट, तो ये हो जाएगा क्लियर। इसको मैं लिख सकती हूँ पच्चीस इंटू पांच, पच्चीस का अंडर रूट क्या होता है पांच, डिस्टेंस कितना आ गया five root five kilometre. Metre है या किलोमीटर है देख लेते हैं, किलोमीटर है तो मीटर वाले को मत टिक कर देना। फाइव रूट, अच्छा टू पे कर दिया क्या मैंने, फाइव रूट फाइव है। Option number D will be your answer. I hope it is clear. What is the direction of point M with respect to Suman's final position? M का क्या बताना है, डायरेक्शन बतानी है सुमन की फाइनल पोजीशन से। ये सुमन है, ये M है, नॉर्थ भी जा रहे हैं ईस्ट भी जा रहे हैं, नॉर्थ भी जाएंगे ईस्ट भी जाएंगे, कौन सी डायरेक्शन हो जाएगी north east. Option number A will be your answer. Next देखो, ये थोड़ा सा यहाँ से नीचे से कट गया बट कोई बात नहीं। If Ram starts car C from point I towards east direction, बना के देख लेते हैं। राम आई से कहाँ जाता है, ईस्ट डायरेक्शन में दस किलोमीटर, ईस्ट यहां हो जाएगी दस, मतलब ये हमने ऑलरेडी मेजर कर लिया था, ये दस है। टू रीच पॉइंट एफ, यहां पे वो पहुंच जाएगा एफ पे। Then what is the distance, shortest distance and direction of point F with respect to Aman's final position? Aman की फाइनल पोजीशन से एफ तक आना है और उसका डिस्टेंस बताना है।
ये एफ है, ये अमन की फाइनल पोजीशन है, यहाँ से हमें यहाँ आना है, तो डायरेक्शन क्या बन रही है, साउथ। डिस्टेंस देखो, सीधा सीधा आना है, तीन और दो पांच यहाँ से हो गए, ये कितने हैं तीन, पांच और तीन कितने हो गए, आठ हो गए, तो eight metre, eight kilometre and south. Option number C आपका आंसर हो जाएगा। आई होप ये विजिबल है, एक बार आप इसको देख लीजिए, क्लियर है। देखो अब ये आता है हमारा मेंस का क्वेश्चन। आई होप आपको क्लियरली दिख रहा होगा, है ना, या कुछ। ये पश्चिम उत्तर पश्चिम है, ये दक्षिण पूर्व है, क्लियर। तो ये है हमारा कोडेड डायरेक्शन सेंस। जैसे हमने कोडेड इनइक्वालिटीज की थी वैसे ही कोडेड डायरेक्शन सेंस हम लोग करने वाले हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कोडेड में क्या चेक करते हैं, ये ए है, ये बी है, इधर भी ए और बी होना चाहिए, जबकि यहाँ पे बी है, यहाँ पे ए है और ये ए और बी है। मतलब यहाँ कंफ्यूजन ही बहुत चल रही है। अगर उसने बोला है A at the rate B, मतलब बी नॉर्थ में है ए के। अगर उसने बोला A at the rate B, मतलब बी ए के किस में है, नॉर्थ में है। तो हम जब भी हमने पहले इनइक्वालिटीज करी थी उसमें पहला पर्सन हो रहा था ना, उसमें क्या हो रहा था, उसके हिसाब से A is to the north of B होना चाहिए। जैसा हमने कोडेड इनइक्वालिटीज किया था उसमें पहले ए था फिर बी था, फिर ए था फिर बी था, फिर ए था फिर बी था, हम लोग सीधा सीधा देख रहे थे, है ना। इसमें हमें उल्टा देखना पड़ेगा। जैसे इसने बोला है पी डॉलर क्यू, तो क्यू बनेगा डायरेक्शन में, डॉलर का मतलब क्या है, साउथ, तो मैं बोलूंगी Q is to the south of P. अगर यहां पे लिखा होता ए डॉलर बी मतलब A is to the south of B, तो मैं इसको क्या पढ़ती, P is to the south, मैं इसको क्या पढ़ती, P is to the south of Q, यही पढ़ती। लेकिन यहां क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो जब भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे आप हमेशा सेकंड पर्सन को लोगे। किसको लोगे, सेकंड पर्सन को लोगे। I hope this is clear. बाकी क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा। लेकिन इसमें एक चीज पहले ध्यान रख लेते हैं, हमें ना इसके थोड़े साइंस बनाने पड़ेंगे, ठीक है। पहले साइंस बना लेते हैं।
देखो उसने बोला है A at the rate B का मतलब B is to the north of A and at a distance of पांच मीटर। सबसे पहले आप क्या बनाओगे, ये बनाओगे। नॉर्थ का मतलब क्या है, एट द रेट, डिस्टेंस कितना है पांच, तो आप नॉर्थ डायरेक्शन में एट द रेट और पांच लिख के छोड़ दोगे। हैशटैग का मतलब क्या है, B is to the west of A और डिस्टेंस कितना है सत्रह मीटर, तो वेस्ट में आप हैशटैग बना के कितना लिख दोगे, सत्रह मीटर। क्लियर। डॉलर का मतलब क्या है, B is to the south of A at a distance of eleven metre, मतलब साउथ में आप क्या बना दोगे, डॉलर, और क्या बना दोगे, इलेवन। एंड का मतलब क्या है, B is to the east of A and at a distance of ten metre, तो ईस्ट में हम क्या बनाएंगे, एंड बनाएंगे, टेन मीटर बना देंगे। क्लियर। एट द रेट और हैशटैग का मतलब क्या है, बी नॉर्थ वेस्ट है ए के, एट सम डिस्टेंस हमें नहीं पता। तो अगर मैं आपको यहां से भी देखूं एट द रेट और हैशटैग, तो ये हमारा नॉर्थ वेस्ट ही बनता है। अगर मैं बोलूं एट द रेट और एंड, तो ये हमारा नॉर्थ ईस्ट बनेगा। अगर मैं बोलूं हैशटैग और डॉलर, दोनों साइन यूज हो रहे हैं, मतलब साउथ वेस्ट। अगर मैं बोलूं, अ, एंड और डॉलर, तो क्या बनेगा, साउथ ईस्ट। ये तो अंडरस्टूड ही है, तो उसको आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। तो इसने भी यही बोला हुआ है। और ए और बी का मतलब क्या है, A and B forms a vertical line और अ हॉरिजॉन्टल लाइन। तो यहाँ पे अगर आपके पास ऐसा साइन आ जाए, ऐसा एक्सपोनेंशियल पावर का साइन होता है शायद ये, ऐसा साइन आ जाए तो आप क्या बोलोगे कि इनकी कोई लाइन बन रही है, वर्टिकल भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है। क्लियर। तो इसका कोई फायदा नहीं है ए और बी का, हमें बेसिकली यही ध्यान रखना है और सेकंड पर्सन को पहले लेना है। बनाते हैं direction, P dollar Q, P dollar Q, dollar का मतलब क्या है, साउथ, मतलब Q is to the south of P. Second को पहले देखना है क्योंकि ये ए है, ये बी है, तो उसने कहा था बी जो है ए की साउथ में, बी जो है ए की साउथ में है, मतलब Q is to the south of P at a distance of eleven metres. तो यहां से पी बना देंगे, पी की साउथ में क्यू हो जाएगा इलेवन मीटर्स पे। आप इंटरप्रेट करो इस चीज को। अब Q and R है तो मतलब आर को पकड़ेंगे, एंड का मतलब क्या है, टेन, एंड का मतलब क्या है, ईस्ट और टेन है, तो R is to the east of Q, Q की ईस्ट में कौन है, आर है, ईस्ट में कौन है, आर है। अब इधर राइट लेफ्ट नहीं चल रहा है, इधर डायरेक्शन चल रही है, तो डायरेक्शन वैसे ही चलेगी। क्यू की ईस्ट में कौन है, आर है, डिस्टेंस कितना है, दस है। आगे देखो, आर और ये पावर का साइन है टी, मतलब आर और टी एक लाइन बनाते हैं, तो यहाँ पे तो मुझे लाइन कोई दिख नहीं रही, छोड़ देते हैं, आर और टी को एक बार छोड़ देते हैं। आगे एक मिनट, आई होप सही चल रहा है। देखो R dollar, R dollar and S, dollar और एंड का मतलब क्या हो गया? डॉलर और एंड का मतलब क्या हो गया? साउथ ईस्ट। तो एस जो है आर की साउथ ईस्ट में है, आर की साउथ ईस्ट, तो मुझे उधर जगह चाहिए, इट्स बेटर कि मैं इसको दोबारा से बना लूं। मुझे आर की साउथ ईस्ट में चाहिए, तो यहाँ पे पी था, यहाँ पे क्यू था, यहाँ पे आर था, ये था हमारे पास 11, नहीं ये था 10, ये था 11। आर की साउथ ईस्ट में कौन है? एस है। आगे देखो S at the rate T, आपको कनेक्शन बिठाना है, अगर एस पे छोड़ा तो एस को पकड़ना है, या कोई, या आर अगर आपके पास है तो आर से भी बिठा सकते हो। S at the rate T, at the rate का मतलब नॉर्थ, तो मतलब T is 5 metre north of S, S की 5 मीटर नॉर्थ पे जाओ, टी आ जाएगा। और उसने बोला था आर और टी एक लाइन फॉर्म कर रहे हैं, लाइन फॉर्म कर रहे हैं मतलब ये लाइन क्या हो जाएगी, ज्वाइन हो जाएगी, तो ये भी 5 आ जाएगा। सॉरी, आगे देखो T and U, T and U का मतलब क्या है? U is to the east of T at a distance of 10 metre. T की ईस्ट में यू है 10 मीटर के डिस्टेंस पे। U at the rate V, U at the rate V का मतलब क्या है? वी इज, बी से पढ़ते हैं ना, सेकंड पर्सन से पढ़ते हैं, बी इज कौन सा डिस-, कौन सा है? At the rate north of, किसके नॉर्थ में है? यू के। V is north of U, distance कितना है? 5, तो वी को ऊपर बना देंगे 5 पे, ये पूरा 11 है तो 5 को इसके कहीं बीच में बनाना पड़ेगा। V hashtag W, V hashtag W का मतलब क्या है? कौन सी डायरेक्शन है? West. W is to the west of V at a distance of 17 metres. V के वेस्ट में है डब्ल्यू, 17 मीटर काउंट करना है। देखो ये तो हो गया 10, 7 और काउंट करना, थोड़ा सा और आगे ले जाते हैं, मुझे नहीं पता डब्ल्यू कहाँ आएगा, मैं एक बार यहाँ बना देती हूँ। क्लियर, समझ में आ गई? ओके, अभी डिस्टेंस नहीं लिखेंगे, करेक्ट डिस्टेंस नहीं आया, बट मुझे ये पता है कि वी और डब्ल्यू का 17 मीटर है।
W और पावर का साइन है आर, मतलब W और आर एक लाइन बना रहे हैं। अगर W और आर एक लाइन बना रहे हैं मतलब ये ऐसे बन जाएगा, यहाँ W आ जाएगा, यहाँ आर आ जाएगा। ये पूरा डिस्टेंस कितने का हो गया, 17 मीटर का हो गया। ठीक है, तो ये हमारी फाइनल जो है, अ, डायग्राम हमारा बन चुका है। अब देखते हैं what is the shortest distance between R and S. R और एस का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस काउंट करना है। देखो हमें यहाँ पे क्या पता है, परपेंडिकुलर पता है हमें, बेस नहीं पता, पता चल सकती है। ये हमारा कितना हो जाएगा, ये भी 10 है तो ये भी कितना हो जाएगा 10। टोटल है 17, ये है 10, तो बचा हुआ कितना हुआ 7, ये 7 है तो ये भी कितना हुआ 7। बेस आ गया, परपेंडिकुलर आ गया, हाइपोटेनस निकाल सकते हो। Hypotenuse square equals to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, कितना आ जाएगा 74। तो 74 के आसपास का स्क्वायर देखो, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर होता है, नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन होता है, तो 64 है और 81 है। अच्छा, हमें रूट में निकालना तो रूट 74 ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है, root 74 option number B आपका आंसर हो जाएगा। आगे देखो, what is the direction of W with respect to P. P से किस पे जाएँगे, डब्ल्यू पे, तो पी से कहाँ जाना है, डब्ल्यू। डायरेक्शन बताओ, साउथ भी जाएँगे ईस्ट भी जाएँगे, साउथ भी जाएँगे ईस्ट भी जाएँगे, कौन सी आ गई, south east, option number D. What is the distance between Q and U. Q और यू का डिस्टेंस बताना है। ये हमारे पास यू है, ये हमारे पास क्यू है। टोटल डिस्टेंस देखो, 10 यहां से है, 10 यहां से है, 20, 7 और है, कितने हो गए 27। ऑप्शन नंबर सी 27 मीटर। I hope ये पूरा क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। कोडेड हम लोग ऐसे सिंबल्स बना के यूज करते हैं, बाकी इंटरप्रेट हमें खुद ही करना होता है। सो, आज के हमारे सारे क्वेश्चंस यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं, जिसने जाना है वो जा सकता है। अब मैं बता दूंगी आपको PDF Course के बारे में। तो ये हमारा PDF Course है जिसको आपको प्रैक्टिस करना है इस सेशन के बाद में, जब आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। एंड इसमें आपको सारे के सारे सेक्शंस के प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलते हैं। 9000 प्लस क्वेश्चंस हैं Prelims और Mains एग्जामिनेशन के for English as well as Hindi. Hindi वाले बच्चों को दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आपके पास Annual Mock Test Package है तो 450 का पड़ेगा PDF Course, अगर नहीं है तो 500 का। Annual Mock Test Package क्या है, 500 रुपीज़ का है, वैलिडिटी 1 ईयर है। अगर आज खरीदोगे तो आज से एक साल तक ये वैलिड रहेगा। कौन कौन से एग्जाम्स हैं, सारे के सारे Prelims एग्जाम, सारे के सारे Mains एग्जाम, Banking और इंश्योरेंस के, plus full length sectional, mini mock test, speed booster, GA के सेक्शनल्स, बाकी सेक्शनल्स सब यहाँ आ जाएंगे। और जितने भी आपके एक साल में एग्जाम्स होने वाले हैं सब ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे इसमें।
प्लस दोनों लैंग्वेजेस में है, हिंदी वाले बच्चों को भी दिक्कत नहीं आएगी। वेबसाइट पे भी है, एप्लीकेशन पे भी है, तो लैपटॉप हो मोबाइल हो दोनों पे एक्सेस हो जाएगा। All in one mock test हमारा PDF Course के साथ चल रहा है कि आपको इस 60 डेज में कौन-कौन से मॉक टेस्ट करने हैं। हमने सारे के सारे एग्जाम्स के prelims, mains, PO clerk mock test रखे हैं। टोटल 15 मॉक टेस्ट हैं। एवरी वेंसडे एंड सैटरडे ये मॉक टेस्ट आते हैं और स्टार्ट हो चुके हैं। Annual Mock Test है आपके पास तो ये आपको फ्री मिलेगा, और अगर नहीं है तो ये आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। जो Annual Mock Test सब्सक्राइबर है उनके एक टैब बना होगा all in one mock test का, तो वहाँ पे मिल जाएंगे। कोई टेक्निकल क्वेरी है तो आप यहाँ पे मेल करोगे, और कोई मेरे से पर्सनल क्वेरी है तो मुझे आप यहाँ पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा। ये हमारे अदर प्लेटफॉर्म्स हैं, आप हमें यहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। So this was all for today. I hope you all will meet me in the next session. Till then stay tuned, good luck, stay happy, stay blessed and keep smiling.